तो डियर स्टूडेंट, ये है इसी वर्ष 2024 का बी ए सेकेंड सेमेस्टर का Geography यानी कि bhugool का पूरा का पूरा Model Paper question paper। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएं कल परसों फिर आने वाले दिनों में लगी हैं भू-, bhugool की यानी कि Geography को, उनको वीडियो जरूर देखनी चाहिए क्योंकि उनके लिए रामबाण वीडियो होने वाली है। सबसे पहले आपको पता चलेगा कि 2024 में किस प्रकार का Model Paper आ रहा है Geography का, उसमें किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, और साथ साथ में आपको पिछले वर्षों के क्वेश्चन जो बार बार रिपीट हुए परीक्षा में उनके बारे में भी बताएंगे, प्लस हम आप सभी को उत्तर भी उसका बताएंगे। कुल मिला के क्वेश्चन तो होंगे, उसका उत्तर होगा विथ pdf के साथ होगा, आपको टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। सबसे पहले इस वर्ष 2024 में जो Model Paper प्रस्तुत, अ, आप लोगों के समक्ष में कर रहा हूँ, ये इसी वर्ष का है। तो इसमें से कौन से ऐसे क्वेश्चन जो बार-बार रिपीट हुए हैं, जो भी आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, उनको बताएंगे। फिर हम आपको क्वेश्चन आंसर की ओर ले चलेंगे। तो वीडियो बहुत ही हेल्पफुल है, आप लोग खुद ही बोलेंगे कि हाँ सर आपने जो बताया था वही क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, आए हैं परीक्षा में। जब आप परीक्षा देकर आएंगे खुद ही बोलेंगे। 2024 का पेपर है, सब्जेक्ट Geography है, सेमेस्टर आपका सेकेंड है, ह्यूमन Geography यानी कि मानव bhugool है। 2 घंटे का समय है, कुछ यूनिवर्सिटी में 50 का पूर्णांक, उसमें 75 का। मेन आपको क्वेश्चन पे ध्यान देना है। सबसे पहले आपको अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इसमें दिशा निर्देश दी गई हैं कि भैया कितने क्वेश्चन का उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, कितने नंबर मिलेंगे, ये आपको पढ़ लेना है। Then उसके बाद क्वेश्चन का आंसर करना है। तो आज की इस वीडियो का अति लघु उत्तरीय का जो सबसे पहला प्रश्न है कि, ए, नियतिवाद क्या है, ये आपके परीक्षा में हमेशा नहीं पूछा जाता है, कभी कदार आता है, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। ओके, जो बार बार आ रहे हैं, जो इस बार आने की संभावना है एकदम, मैं उसको आपको ज़रूर बताऊंगा, ठीक है। जिनके कम आने की उम्मीद है उनको मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि आप सभी परीक्षाएं लगी हुई, टाइम ज़्यादा है नहीं, तो वही प्रश्न बताऊंगा, वही क्वेश्चन बताऊंगा जो आने की पूरी उम्मीद हो, ठीक है। तो ये वाला इग्नोर कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि प्रवास के प्रकार बताइए। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन कई बार परीक्षा में फंस चुका है, तो इस बार आएगा, बाकायदा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए। इसका उत्तर मैंने आप लोगों के लिए तैयार किया जो कि अभी आपको मिल जाएगा। प्रवास के प्रकार बताइए, हाई लेवल का क्वेश्चन है, बार बार आ चुका परीक्षा में, इस बार भी आएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि अधिवास क्या है। अधिवास भी आप सभी के लिए 100% इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा जा चुका है, तो सिंपल सी बात है कि इस बार भी प्रश्न फंसेगा ही फंसेगा, नोट कर लीजिए तुरंत के तुरंत इसको भी, ठीक है। 100% आने वाला क्वेश्चन है, आज तक ऐसी कोई परीक्षा छूटी नहीं जिसमें क्वेश्चन ना आया हो, तो आएगा इस बार भी, ठीक है, नोट कर लीजिए। इसका भी उत्तर मैंने आपको लिए तैयार किया जो कि आपको मिल जाएगा भी, लेकिन उससे पहले क्वेश्चन आपको जानना जरूरी होता है कि कौन कौन से आएंगे। भाई Geography यानी bhugool में कम से कम दो सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई तीन सौ क्वेश्चन है, ठीक है। कौन आपकी परीक्षा में आएंगे, कौन तैयार करना है, ये आपको हम बता रहे हैं, क्योंकि डेढ़ से दो सौ, तीन सौ क्वेश्चन का उत्तर आप तैयार कर पाएंगे? कभी नहीं तैयार कर पाए, कोई भी नहीं तैयार कर पाएगा, ठीक है। और डेढ़ दो सौ क्वेश्चन में से कौन से क्वेश्चन आने की संभावना है, कौन-कौन बार-बार आ रहे हैं, वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, ताकि आपकी तैयारी जो है बहुत ही बेटर हो जाए, ठीक है, और आपको पता चल जाए कि हाँ कौन-कौन से क्वेश्चन आएंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सांस्कृतिक प्रदेश से आप क्या समझते हैं। ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट कैटेगरी का है, नोट कर लीजिए अभी कभी, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार आ चुका है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एस्किमो का, अ, निवास क्षेत्र बताइए। तो ये क्वेश्चन बहुत कम आता तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। मेरा मकसद यही है कि आपको हम वही सारे क्वेश्चन बताने का प्रयास करें जो इस बार आपकी परीक्षा में आने की उम्मीद है, ठीक है।
और अगर आप ये वीडियो पूरा देखते हैं तो मैं आपको भरोसा दिला रहा हूँ कि आप परीक्षा में अच्छे काफ़ी नंबर लेकर आएंगे बस, ठीक है। ये मुझे पूरा भरोसा है, ठीक है। और आप सभी को मालूम है कि जो हम प्रश्न बताते हैं लगभग लगभग वही प्रश्न आपकी परीक्षा में फंसते भी हैं, आप सभी को अच्छे से मालूम है। तो हम हमारा मतलब यही कि हम जो क्वेश्चन बता रहे हैं, जो बातें कर रहे हैं, वो आप लोग ज़रा सा भी स्किप मत करिए, पूरी सुन लीजिए। मुश्किल से पंद्रह से बीस मिनट के अंदर की वीडियो हमारी रहती है और आपको पूरी नॉलेज मिल जाती है, ठीक है। अब आ जाएंगे हम खंड बाकी और। देखिए, कुछ यूनिवर्सिटी में अति लघुत्तरीय में पाँच क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कुछ में दस, जैसे कि इस यूनिवर्सिटी में पाँच ही पूछे गए थे, ठीक है। लेकिन हो सकता है आपकी जो परीक्षा होने वाली उसमें दस क्वेश्चन आए लघु मतलब कि अति लघुत्तरीय में, तो ये डिपेंड नहीं करता, मेन आपको ध्यान रखना क्वेश्चन, ठीक है। तो दस आएंगे तो दस का उत्तर देना है, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ठीक है। चलिए लघुत्तरीय पे आ गए। लघुत्तरीय में आपको पूरी दिशा निर्देश दी गई, भैया कितने क्वेश्चन करना है, कितने शब्दों में उसका आंसर करना है, उसके लिए आपको कितने नंबर दिए जाएंगे, ये पूरी जानकारी यहाँ पर लिखी है, आपको पढ़ लेना है, ठीक है। देन उसके बाद आंसर करना है, ओके। तो यहाँ पर लिखा भी पूरा, ठीक है। दो सौ शब्दों में आंसर करना है। प्रति प्रश्न के लिए आप लोगों को पाँच प्रश्न करना है और हर प्रश्न के लिए आप लोगों को कितने नंबर मिलेंगे, चार नंबर दिए जाएंगे। तो पहला प्रश्न है लघुत्तरीय का कि संभववाद की संकल्पना के बारे में क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हमेशा तो नहीं रिपीट होता, लेकिन संभववाद से जुड़ा एक आधा क्वेश्चन कभी कभार परीक्षा में पूछा जाता है। तो आप सभी के लिए अस्सी प्रतिशत इंपॉर्टेंट है, अस्सी प्रतिशत उम्मीद है एक प्रश्न फंसेगा, तो नोट कर लीजिए, ठीक है, तुरंत के तुरंत नोट करिए। अगला क्वेश्चन है कि रुको और जाओ नियतवाद क्या है। तो ये क्वेश्चन बहुत कम आता है, आप इसे इग्नोर भी करते हैं, ठीक है, कोई बात नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि प्रवास के कारण बताइए। प्रवास एक महत्वपूर्ण टॉपिक है, इससे जुड़े कई सारे क्वेश्चन परीक्षा में फंसते हैं और आपकी भी परीक्षा में फंसेंगे, प्रवास से जुड़े क्वेश्चन, ठीक है। ऊपर प्रवास से जुड़ा शायद प्रकार के बारे में था, यहाँ पर कारण है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, महत्वपूर्ण है, कई बार रिपीटेड, नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि ग्रामीण अधिवास के प्रकार बताइए, ये भी आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट कैटेगरी का क्वेश्चन है, कई बार रिपीट हो चुका है, तो इस बार भी फंसेगा, पूरी उम्मीद है, नोट कर लीजिए अभी कभी, ताकि बाद में ये कहने का मौका ना ले जाए कि सर आपने बताया ही नहीं था, ठीक है, नोट करिए इसको भी। अगला प्रश्न है कि स्थान, ठीक है, स्थानांतरीय कृषि किसे कहते हैं। तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। बाकायदा मैंने इनका उत्तर तैयार कर लिया, अभी आपको मिल जाएगा। हम इस वीडियो से आपको लोगों को वो सारे क्वेश्चन सिलेक्ट करा रहे हैं जो एग्जाम में आपके आने की उम्मीद है, ताकि आप उनको सिलेक्ट करके उन्हीं का उत्तर तैयार करें, ठीक है। बाकी इन सभी के उत्तर के बारे में हम आपको भी बताएंगे, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, एकदम फ्री माइंड से पढ़िए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भोजन संग्रही अर्थव्यवस्था, तो ये क्वेश्चन बहुत कम आता है, मेरी जानकारी के अनुसार बहुत कम देखने को मिला, तो आप इसे इग्नोर कर दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको दिख रहा है, बार बार परीक्षा में आ चुका, आज तक ऐसी कोई परीक्षा छूटी नहीं जिसमें क्वेश्चन ना आया हो, तो इसको तुरंत नोट करिए। थारू और संथाल का भौगोलिक विवरण, थारू और संथाल जनजाति के बारे में, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए, ये परीक्षा में हमेशा फंसता है, तो आएगा इस बार भी पक्का उम्मीद है, तो नोट कर लीजिए इसको तुरंत को, hundred percent important question, hundred percent वाला बात है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पिग्मी जनजाति का भौगोलिक विवरण दीजिए। ये क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत कम आता है, तो मेरी माने इसको इग्नोर कर दें, क्योंकि परीक्षा आपकी जल्दी लगी हुई हैं और आपको मैं ये नहीं कहूँगा कि वो सारे क्वेश्चन तैयार करें जिनकी उम्मीद आने की बहुत कम है या फिर नामात्र की है, ठीक है। हमारा उम्मीद यही है या फिर हमारा मकसद यही है कि हम आपको वही सारे क्वेश्चन बताएं जो इस बार फंसने की उम्मीद है, ठीक है। चलिए अब आ जाएंगे हम खंड सा की ओर, यानी कि दीर्घ उत्तरीय, जिनको आप लोग विस्तृत उत्तरीय बोलते हैं। तो इसमें भी सेम टू सेम पहले आपको प्रश्न का उत्तर देने से पहले कुछ दिशा निर्देश दी जाती हैं जिनको आपको पढ़ लेना है, कितने क्वेश्चन करना है, कितने शब्दों में आंसर करना है, उसके लिए आपको कितने नंबर दिए जाएंगे आपको पढ़ लेना है। तो आज की इस वीडियो का मतलब कि दीर्घ उत्तरीय का जो पहला प्रश्न है कि मानव भूगोल के अर्थ, विषय, क्षेत्र की विवेचना कीजिए। तो पहले तो आपको मानव भूगोल की, क्योंकि यही प्रश्न पत्र का नाम है, यानी ह्यूमन Geography यानी कि मानव भूगोल, यही आपके प्रश्न पत्र क्वेश्चन पेपर का नाम है। तो पहले तो आपको मानव भूगोल का अर्थ पढ़ना है, फिर इसकी परिभाषा तैयार करना है, फिर इसके विषय क्षेत्र के बारे में तैयार करना है। बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, इसका उत्तर बाकायदा मैंने तैयार कर लिया है जो कि अभी आपको मिल जाएगा। लेकिन इस क्वेश्चन का उत्तर छोड़िएगा मत, विधिवत तरीके से तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि ये प्रश्न आपको कम से कम 12 से 15 नंबर दिलाने वाला है और 12 से 15 नंबर आपके पक्के हो गए तो आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। तो मानव भूगोल के बारे में जितना हो सके अच्छे से आप पढ़ लीजिएगा, क्योंकि आप जितना ही लिखेंगे उतने ही आपको नंबर मिलेंगे। वही दीर्घ उत्तरीय का प्रश्न है, अगर प्रश्न फंसा मान लीजिए लघु उत्तरीय में भी या फिर दीर्घ उत्तरीय में, तो आपको 500 शब्दों में कम से कम उत्तर लिखना होगा। 500 का मतलब होगा कम से कम 2.5 से 3 पेज लिखेंगे तभी आपको उसके लिए कितने नंबर दिए जाएंगे, 20 या फिर कुछ में 10 ही नंबर दिए जाते हैं एक प्रश्न का उत्तर देने पे, ठीक है। लेकिन ज़्यादातर दीर्घ उत्तर में एक प्रश्न का उत्तर देने पे आपको 10 या 12 नंबर दिए जाते हैं। कुछ यूनिवर्सिटी 20 भी देती हैं, ठीक है। 20 देती हैं तो आपको कम से कम 5 से 6 पेज में लिखना होगा, लेकिन आपको 10 नंबर के एवरेज के हिसाब से मान के चलना है, ठीक है। तो महत्वपूर्ण प्रश्न नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले भौगोलिक कारकों की व्याख्या कीजिए। तो जनसंख्या से जुड़े भी कई सारे क्वेश्चन आएंगे, जैसे कि जनसंख्या विस्फोटक किसे कहते हैं, जनसंख्या विस्फोटक के बारे में बताइए। दूसरा क्वेश्चन जनसंख्या वृद्धि के बारे में बताइए, ठीक है। जनसंख्या रोकने के उपाय बताइए। तो इस तरीके के विभिन्न प्रकार के जनसंख्या से संबंधित क्वेश्चन आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे, जो कि आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मानव प्रजातियों के वर्गीकरण का विवरण प्रस्तुत कीजिए। मतलब कि मानव जो प्रजाति है, जो प्राणी है, इनके बारे में आपको वर्गीकरण करना, मतलब इसको विस्तार से बताना है कि कैसे इसकी शुरुआत हुई, कैसे अलग-अलग प्रजातियां हैं, इनके बारे में आपको डिटेल में लिखना पड़ेगा। बहुत ही हाई लेवल क्वेश्चन जरूर तैयार करिएगा, फंसेगा क्योंकि आपके सिलेबस से जुड़ा क्वेश्चन है, टॉपिक से जुड़ा क्वेश्चन है, ठीक है, प्रश्न पत्र से जुड़ा क्वेश्चन है, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ प्रश्न फंसेगा पक्का, ठीक है, मानव प्रजाति से जुड़ा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बुशमैन जनजाति की जीवन पद्धति, आर्थिक व्यवस्था व निवास प्रारूप का भौगोलिक विवरण दीजिए। तो बुशमैन जनजाति के जीवन पद्धति के बारे में आपको लिखना है, लेकिन ये प्रश्न जो है आप सभी के लिए बहुत ही कम उम्मीद है, यानी कि मेरी जानकारी के अनुसार बहुत कम क्वेश्चन पूछा गया है, तो आप मेरी माने तो इसको इग्नोर कर दीजिएगा, ठीक है।
ठीक है। लेकिन ये जो ऊपर वाला क्वेश्चन था मानव प्रजातियाँ और प्लस मानव भूगोल के बारे में, इसको आपको जरूर तैयार करना है, जनसंख्या वाला, ठीक है। तो ये कुछ प्रमुख प्रश्न थे जो कि आपको इस Model Paper से तैयार कर लेना है। जो जो मैंने आपको टिक कराए हैं इनको तो आपको ज़रूर से ज़रूर तैयार कर लेना है, बाकी तो चाहे आप लोग इग्नोर भी कर सकते हैं। तो इसी प्रकार जब आप परीक्षा देने जाएंगे तो सबसे पहले जो आपको पेपर मिलेगा कुछ इसी प्रकार का ही होगा, ठीक है। अब हम आपको ले चलते हैं इन सभी प्रश्नों के उत्तर की ओर, ठीक है। तो वो महासंग्राम हमारी pdf है जिसमें इन सभी प्रश्नों का उत्तर तो लगभग लगभग मिलेगा, सभी प्रश्नों का दो चार क्वेश्चन को छोड़ के लगभग सभी का उत्तर मिलेगा। और अन्य भी बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो परीक्षा में 2021, 22, 23 में पूछे गए हैं, वो भी मैंने उन वो भी क्वेश्चन तैयार किए हैं और उसका उत्तर भी तैयार किया है जो कि हम आपको दिखा रहे हैं, ठीक है। तो अब हम आ चुके हैं महासंग्राम pdf की ओर, ठीक है। इसमें सभी प्रश्नों के उत्तर मिलेंगे जो Model Paper में थे और अन्य भी महत्वपूर्ण प्रश्न उनके उत्तर मिलेंगे, जैसे कि जनसंख्या स्थानांतरण क्या है, ये क्वेश्चन अभी आपको जनसंख्या स्थानांतरण और कृषि स्थानांतरण से जुड़ा क्वेश्चन भी आपको Model Paper में देखा था, ठीक है। तो उसी का उत्तर जनसंख्या स्थानांतरण का, इसी तरह कृषि स्थानांतरण भी होता है, तो ये देख लीजिए उसी का उत्तर है। जनसंख्या स्थानांतरण किसे कहते हैं या फिर जनसंख्या स्थानांतरण क्या है, ये अपने मैंने खुद पिछले वर्षों के जो Model Paper हैं, क्वेश्चन पेपर जो हैं, उसमें से जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनको मैंने एक एक एनालिसिस किया है, देन उसके बाद उसका उत्तर तैयार किया, खुद से किया है। तो बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है। तो जनसंख्या स्थानांतरण के बारे में लिख सकते हैं, जनसंख्या स्थानांतरण से अभिप्राय किसी जनसंख्या का एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में प्रवास, मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान शिफ्ट होना ही स्थानांतरण कहलाता है, ठीक है। और इसी तरह मानव अर्थव्यवस्था की उत्पत्ति के बारे में क्वेश्चन है, भी पॉपुलर क्वेश्चन कई बार आ चुका है, इसको भी नोट कर लीजिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि मानव अधिवासों के प्रकार बताइए। देखिए हाई लेवल का क्वेश्चन देखिए अति लघुत्तर में पूछा गया तो ये क्वेश्चन लघुत्तर में भी पूछा गया था, ठीक है। तो मानव अधिवासों के दो प्रमुख प्रकार हैं, पहला है ग्रामीण अधिवास, दूसरा है नगरीय अधिवास, ठीक है, जिनकी अधिकांश जनसंख्या कृषि या इससे संबंधित प्राथमिक व्यवसायों में संलग्न रहती है। ग्रामीण अधिवास स्थानीय रूप से उपलब्ध निर्माण सामग्री से बनाए जाते हैं। इन अधिवासों के मकान कच्चे तथा पक्के दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, कई बार रिपीटेड इस बार भी फंसेगा। मानव का क्रमिक विकास कैसे हुआ धीरे धीरे, तो उसके बारे में प्रश्न है, बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन भी है। आधुनिक मनुष्य का विकास पूर्वी अफ्रीका में लगभग 25 लाख वर्ष पहले हुआ, ठीक है। अष्टे ठीक है, ऑस्ट्रेलोपिथेकस नामक वानरों के एक जीनस से हुआ था, ठीक है, जिसका अर्थ दक्षिणी वानर है। लगभग 20 लाख वर्ष पहले इनमें से कुछ अपनी मातृभूमि को छोड़कर उत्तरी अफ्रीका, यूरोप और एशिया में बस गए थे, ठीक है। तो इस प्रकार मानव का जो क्रमिक विकास है वो हुआ था कहाँ से, अफ्रीका से हुआ था, आज के 25 लाख वर्ष पहले की बात है, ठीक है। तो आप जितना भी इसके बारे में एनालिसिस करेंगे, जितना भी इसके डिटेल में जाएंगे, उतना भी आपको अच्छे से समझ में आएगा, उतना अच्छे से आपको जानकारी मिलेगी। ये बहुत बड़ा टॉपिक है, इसके बारे में आपको ज़रूर थोड़ा तैयार कर लेना, ठीक है, ताकि आपको हेल्प मिल जाएगा।
ठीक है, मानव भूगोल में संभववाद के बारे में क्वेश्चन, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको भी नोट कर लीजिएगा। मत्स्य उत्पादन की भौगोलिक परिभाषा, ठीक है, तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसी प्रकार इस महासंग्राम pdf में वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड है जो आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी महासंग्राम pdf है, आपको मिल जाएगी। कहाँ पर मिलेगी मैं आपको बता दे रहा हूँ, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram WhatsApp का लिंक मिल जाएगा, तो दोनों से ज्वाइन हो जाइएगा। लेकिन जैसे आप WhatsApp group पे, WhatsApp group के लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप हमारे ग्रुप पे ज्वाइन होंगे। ग्रुप पे ज्वाइन होने के बाद आपको नीचे एक एडमिन का ऑप्शन दिखेगा, क्योंकि आप मैसेज इस पर सेंड नहीं कर सकते, क्योंकि ये सिर्फ हम ही कर सकते बस, क्योंकि ठीक है। तो जैसे आप एडमिन पे क्लिक करेंगे, एडमिन पे क्लिक करते ही हमारा नंबर चैट में शो होता होने लगेगा व्हाट्सएप पे, ठीक है। तो वहाँ पर लिख दीजिएगा व्हाट्सएप पे हमारे नंबर पे कि सर हमें बीए जो हमारा सेकेंड सेमेस्टर है geography यानी कि भूगोल है, उसकी महासंग्राम pdf चाहिए, ठीक है। जैसे आप इतना लिखेंगे तो हम आपको तुरंत के तुरंत आपको ये महासंग्राम जो pdf है सेंड कर देंगे, ठीक है। सेंड कर देंगे तो आप इसमें दिए गए सभी प्रश्नों का उत्तर तैयार कर लीजिएगा, तो आपको आपके एग्जाम में हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। बाकी ये आपका अपना ही चैनल success2u है, जो कि आपको हमेशा समय रहते सारी जानकारी देता है। इसके अलावा अगर आपको अन्य कोई क्वेश्चन है, कुछ जानकारी चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर पूछें। मेरा भरोसा यही है आप लोगों के लिए मैं ऑल the best कहूँगा, क्योंकि इसमें जो प्रश्न दिए गए हैं लगभग लगभग यही प्रश्न फंसेंगे, तो आपको अच्छे से छाप के आना है और अच्छे तरीके से लिख के आना, कोई भी क्वेश्चन छोड़िएगा मत, कुछ बना के भी लिख देंगे तब भी आपको पूरे नंबर एग्जामिनर की तरफ से दिए जाएंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। जय हिंद।